हिमाचल परदेश को 2022 तक क्षे रोग मुक्त किया जाएगा परदेश स्वास्ते विभाग पूरी तक परदा से इस दिशा में कारे कर रहा है परदेश तक क्षे रोग के खात्मे के लिए 2 क्रोड रुपे का प्रवधान किया गया है ये जानकारी स्वास्ते एबं परिवार कल्यान मंत्री बिपन सिंग परमार ने सिवल अस्पताल पालमपूर में 25 लाक रुपे की लागत से स्टीवी नाट सुबिधा का सुभरम करने क के उपरांत लोगों को संबोधित करते हुए दी उन्होंने कहा कि परदीश में क्षे रोगी पहचान के लिए हिमांचल परदेश के 15 स्वास्ते संस्थानों में भी ये सुब्धा उपलब्द की जाएगी उन्हें कहा कि पालमपूर में सीवी नाट मिशे लगाने से धो घं में एक शेयरोग की जांच हो जाएगी उनने कहा कि सब्ता में मंगलवार, पीरपार और शनिवार को जान सुब्धा उपलब्ध होगी। और स्वास्ते मंतराले टीवी को जड़ से खतम करने के लिए स्वास्ते मंतराले के ततपड़ता से कारे कर रहा है। और स्वास्ता ठीक करने के लिए कारे को मिशन के रूप में लिया गया है और सरकार पड़्देश में स्वास्ते सुविधा को सुद्रिड करने के लिए प्रतिवत है। उन्होंने कहा कि लोगों को अस्पताल में निश्विल के दवाईया उपलवद हो इसके लिए सिविल अस्पताल पालंपुर को दवाई करीदनी के लिए 40 लाख रुपे की राशी उपलवद करवाई जाएगी। गाटन किया गया। मुझे पिछले दिनों समाननी परधान मंत्री जी के एक टीवी सुमिट के ऊपर विज्ञान भवन दिल्ली में शामिल होने का मुखा मिला। मुझे वहाँ पर अपने वीचार रखने का भी मुखा मिला। परधान मंत्री जी ने हिंदोस्तान के सभी राजियों से कमिटमेंट ली है। कि मेरा ये देश तीवी मुख्ध हो। और मेरा ये देश दो हजार पच्चीस तक एक लक्ष रखा गया है तब तक मुख्ध हो। प्रंतु हमने हिमाचल परदेश में ये टार्गेट रखा है कि दो हजार पच्चीस तो पूरे देश के लिए हो सकता है। हम वर्ष दो हजार बाइस तक अपने इस हिमाचल परदेश को पूरी तरह से टीवी मुक्त कर देंगे। पुल परदेश में अभी तक लगभग पंदरा स्थानों पर इस प्रकार की अत्यरुनी मशीनों को लगाया गया है। मशीन ही नहीं। आर एंटी सीपी के हमारे अधिकारी और करमचारी मेहनत कर रहे हैं। वो सक्रियता से लगे हैं। पैसिव रूप से फाइंडिंग नहीं एक्टिव रूप से केस फाइंडिंग हो रही है। तभी तो हिमांचल प्रदेश में लगवख सोला हजार टीवी के पेशेंट जो हम वो चनित किये वे हैं। और इसका मतलब यह नहीं। जैसे बाहरीय साहब ने कहा कि हिमांचल प्रदेश में क्यूबर क्लॉसिस के बहुत मरीज होगे। यह इस बात की और इशारा कर रहा है कि हिमांचल प्रदेश में इस खशेयरोग को जर से खतम करने के लिए स्वास्ते मंत्राले खशेयरोग विभाग जो है वो ततपरता के साथ काम कर रहा है। इसी लिए पिछले कल माननी है मुख्य मंत्री जी ने मैं पिछले कल उना में था अखवारों में थोड़ी ख़बर कम चपी है। उन्हों ने वहां पर एक मोबाइल बैंड सीविनार हिमांचल प्रदेश के हर गाउं कस्वे में हो जाएगी। गाउं के कुछ लोगों को हस्पताल में नहीं उसी मुवाइल बैंड में टेस्ट हो करके दो गंटे के अंदर रिपोर्ट आएगी। और उसका उचार शुरू होगा हरी जंडी दिखा करके मुवाइल बैंड का उन्हों ने शुबार्ण किया है। मैं ये कह रहा था कि उन्होंने ये संकल्फ लिया है। और सबसे बड़ी बात मंत्रियों से मिला। जब मैंने अपनी बात रखी उन्होंने कहा हिमाचल प्रदेश इस बिमारी को जग से खतम करने के लिए इतनी गंभीर है। मैंने कहा बिलकुल गंभीर है। उन्हों नहीं कहा अभी जो बजट प्रुस्तुत किया विया है। उस बजट में इस पीवी उन्मूलंग के लिए हमने दो क्रोड रुपए का प्रावधान बजट में रखा है। हमारी नियत बिलकुल साफ है। वो प्रधान मंत्री जी ने क्या कहा। याद रखना कोई योजना बनती है और उस योजना को दस बीस साल हो जाएं। और उस योजना के ओपर समय समय पर भाशन दिये जाते रहें। भाशन मत दिजिए। एनलाइज कीजिए। समिक्षा कीजिए। टार्गेट में निस्टित कीजिए। और एनलाइज करने के बाद, समिक्षा करने के बाद, हम उस योजना को कैसे मूत रूप दे सकते हैं। उसके ओपर विचार कीजिए। ये कमिट्मेंट हमारे से देश के पठान मंत्री जी ने ली है। पुई ये करने के बाद, समिक्षा कीजिए।